जय शनिदेव मकर राशि के दोस्तों, स्वागत और अभिनंदन है आपका एक बार फिर से आपके ही दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। बात करेंगे रविवार 12 मई आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, यह राशिफल आपके चंद्र राशि पर आधारित है। इसे आप अपने नाम राशि के आधार पर भी देख सकते हैं। इस राशिफल को निकालते समय ग्रह नक्षत्रों के साथ साथ पंचांग की गणना की जाती है। आज के राशिफल में आपके लिए नौकरी और व्यापार, आपका लेन देन, आपका परिवार और आपके जीवन साथी का संबंध, आज दिन भर सेहत आपकी किस प्रकार से रहने वाली है, शुभ अशुभ घटनाओं का भविष्यफल तय होता है। इस राशिफल को देखकर आप अपनी योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे। दैनिक राशिफल ग्रह नक्षत्र की चाल के आधार पर आपको यह बताता है कि आज का दिन आपके सितारे आपके लिए अनुकूल है या नहीं, आज आपको किन मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा या फिर किस तरह के बेहतर अवसर आज आपकी प्रतीक्षा में रहेंगे। दैनिक राशिफल को जानकर आप दोनों ही परिस्थितियों के लिए हमेशा सतर्क और सावधान रहेंगे। तो आइए राशिफल से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। और रविवार 12 मई 2024, वैशाख शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय पाँच बज के बत्तीस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त सात बजकर तीन मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा मिथुन राशि में रहेंगे सुबह पाँच बज के पाँच मिनट तक, उसके बाद कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बात करें अगर आज के मुहूर्तों की, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बजकर आठ मिनट से सुबह चार बज के पचास मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के इक्यावन मिनट सुबह से लेकर दोपहर बाद बारह बज के पैंतालीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के तैंतीस मिनट से शाम तीन बज के सत्ताईस मिनट तक। आज के दिन रवि योग भी बना हुआ है पाँच बज के बत्तीस मिनट सुबह से लेकर सुबह दस बज के सत्ताईस मिनट तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ कार्य आरंभ कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा शाम पाँच बज के बाईस मिनट से लेकर रात सात बजकर तीन मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती है। अब आइए जान लेते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो मकर राशि के दोस्तों, आज आप अपने घर किसी मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन कर सकते हैं। आपको किसी नए काम की शुरुआत करना अच्छा रहेगा। यदि आप किसी काम को भाग्य के भरोसे छोड़ेंगे तो उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी। कार्य क्षेत्र में बॉस आपके कामों की तारीफ करते नजर आएंगे। आपको किसी पुरानी गलती से सबक भी लेना होगा। आप किसी को बिना मांगे सलाह देने से बचें, नहीं तो समस्या हो सकती है। साथ ही आज आप अपने काम को करने में आलस्य दिखाएंगे, जिस कारण वह काम अटक सकता है। आपकी किसी नए काम के प्रति रुचि जागृत हो सकती है। आपको संतान की संगत की ओर विशेष ध्यान देना होगा। यदि आप किसी प्रॉपर्टी में निवेश करेंगे तो वह आपके लिए अच्छा रहेगा। नौकरी में कार्यरत लोगों को अपने सहकर्मियों से काम में मदद लेनी पड़ सकती है। आप कुछ स्थान पर अपनी मनमर्जी चलाएंगे, जिस वजह से माता-पिता आपसे नाराज हो सकते हैं। आपको अपनी कुछ बातों को गुप्त भी रखना चाहिए।
साथ ही मकर राशि के दोस्तों, आप अपने घर किसी नए मकान, वाहन आदि को लेकर भी आ सकते हैं जो आपके लिए अच्छा रहेगा। आप यदि अपने किसी मित्र से कोई मदद मांगेंगे तो वह आपको आसानी से मिल जाएगी। संतान आपकी उम्मीदों पर खरी उतरेगी, जिससे आपको उनकी चिंता थोड़ी कम होगी। यदि आपने किसी से कोई वादा किया है तो आप उसे पूरा करने की कोशिश करें। आपको अपने धन संबंधित मामलों में सावधान रहने की ज़रूरत होगी। आज के दिन आप अपनी ऊर्जा का सही इस्तेमाल करें। यदि आपने किसी को बिना मांगे सलाह दी है तो बाद में वह आपके लिए समस्या बन सकती है। आपको किसी काम को लेकर योजना बनाकर आगे बढ़ना होगा। जो जातक सरकारी नौकरी की तैयारी में लगे हैं उन्हें कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। आपको शीघ्रगामी वाहनों के प्रयोग से सावधानी रहने की आवश्यकता है। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई लिखाई से भटक भी सकता है। मकर राशि के दोस्तों, आप यदि पार्टनरशिप में किसी काम की शुरुआत करेंगे तो वह आपके लिए अच्छा रहेगा। आपको अपने आसपास रह रहे शत्रुओं को पहचानने की आवश्यकता है, नहीं तो वह आपके बनते बनते कामों में रोड़ा भी अटका सकते हैं। आपको अपने किसी मित्र की सेहत की चिंता सता सकती है। धन संबंधी निवेश से बचें, हानि हो सकती है। विद्यार्थियों को बौद्धिक व मानसिक बोझ से छुटकारा मिलता दिख रहा है। साथ ही मकर राशि के दोस्तों, रोजगार की तलाश में भटक रहे लोगों को कोई शुभ सूचना मिल सकती है। आपको किसी विरोधी के बातों में आने से बचना होगा। माताजी को आप ननिहाल पक्ष के लोगों से मेल मिलाप कराने के लिए लेकर जा सकते हैं। सरकारी योजनाओं में धन लगाने से अच्छा लाभ मिलेगा। यदि आप किसी काम के पूरा न होने से लंबे समय से परेशान चल रहे हैं तो वह भी पूरा हो सकता है। आप परिवार के सदस्यों के साथ कुल मिलकर बैठकर कुछ पुरानी यादों को ताज़ा भी करेंगे। साथ ही आपको अपने काम को लेकर आगे बढ़ना होगा। अनजान लोगों से दूरी बनाकर रखें। प्रतिस्पर्धा का भाव आपके मन में बना रहेगा। आपकी कोई पुरानी गलती परिवार के सदस्यों के सामने आ सकती है। आपको अपनी कुछ गुप्त बातें किसी के सामने उजागर नहीं करनी चाहिए। साथ ही ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से आपकी कहा सुनी हो सकती है। प्रेम जीवन जी रहे लोग साथी के साथ कहीं लॉन्ग ड्राइव पर जा सकते हैं और उनके लिए कोई उपहार भी लेकर के आ सकते हैं। आज आप अपनी सुख सुविधाओं पर अच्छा खासा धन व्यय करेंगे। आपको जीवन साथी के करियर में तरक्की करते देख आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आप किसी बचत की योजना में धन लगा सकते हैं। बैंकिंग क्षेत्र में कार्यरत लोगों को पदोन्नत हो सकती है। विद्यार्थी किसी प्रतियोगिता में भाग ले सकते हैं जिसमें उन्हें जीत की आवश्यकता होगी। तो मकर राशि के दोस्तों, यह था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय शनिदेव।